रवीवारकु संराइज़स हैदराबाद और पंजाब किंग्स के बीच रुमानचक मुकावला खेला गया वहां हैदराबाद ने पंजाब किंग्स को 8 विकेट से मात थी इस मैच में संडराइजriel सियरदाबाद की मालकीन काबयामारण भी अपने टीम को सपोर्ट करने स्टेडियम पूंचिवी थी जब जब काबयामैदान पर अपनी टीम को चियर करने जाती है तब तब फैंस को उनकी नई तस्वीरेंदेखने को मिलती है कैमरामन का पूरा फोकस कब्या पर रहता है लेकिन पंजाब किंग्स के खिले गए मैच में कैमरामन की हरकत से वो गुसे से तिल मिला गई उन्हेंने ऐसा खतरनाक रियक्षन दिया जिसका वीडियो अब सोसल मीडिया पर जम कर वायरल हो रही है हलांकि फैन्स कब्या की इस अदा के भी फैन हो गए है चलिए आपको पूरा किस्सा बताते हैं दरसल हैदराबाद के राजीव गांधी इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम में पंजाब किंग्स और संराइजस हैदराबाद की टीम की भिणत चल रही थी अपने होम ग्राउंड पर संराइजस ने शांदार गिंदबाजी करते हुए एक वक्त पंजाब की टीम के नौ बिकेट मैज 88 रन पर गिरा दिये थे इसके बाद शिखर दवन ने अकेले दम पर पंजाब को 143 रन पर पहुँचा दिया था शिखर जब चौको छक्तों की बारिश कर रहे थे तो काब्यमारन परशान थी इसी बिच कैमरामेन बार बार उनी पर फोकस कर रहे थे काब्यमारन इससे नाखुश नजर आई और वो कैमरामेन की इस हरकत पर भड़ा कुठी इसके अलावा मैच की बात करें तो हैदराबाद ने टॉस जितकर पहले गेंद बाजी करने का फैसला किया था ऐसे में पंजाब किंग्स ने पहले बल्ले बाजी करते हुए निर्धारित बीस ओभर में 9 विकेट के नुकसान पर 143 रन बनाए पंजाब के लिए सबसे ज़्यादा 99 रन कप्तान शिखर धवन ने बनाए वह अंतक नाबाद भी रहे 144 रन के लक्ष का पीछा करने उत्री संराइजस ने 8 विकेट और 17 गेंद शेस रहते टार्गेट को चेज कर लिया रहूल तिरपाठी ने टीम के लिए 48 गेंद पर 74 रन की एहम पारी खेली इस तरह की खबरों के लिए आप इस चैनल को सबस्क्राइब कर सकते हैं साउथ ब्लॉग डिजटर से रंजन गुपता के रिपोर्ट